Hello student, welcome back to our channel Study Isle. तो आज हम लोग Playing with Numbers जो chapter number two R D Sharma का पार्ट टू करने वाले हैं। तो जितने लोग पहले से फॉलो कर रहे हैं उनको पता है कि हमने पार्ट वन में, इस वीडियो का पार्ट वन भी है जिसमें हमने क्वेश्चन नंबर वन से लेकर फिफ्टीन तक किया था। ये वीडियो का पार्ट टू है, मतलब इस चैप्टर का पार्ट टू है जिसमें हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन से कंटिन्यू करेंगे। तो जो लोग पहली बार आए हो या जिसने पार्ट वन मिस किया है, पहले वो पार्ट वन को देख लेना फर्स्ट से फिफ्टीन तक, उसके बाद पार्ट टू को देखना, ठीक है। तो बेसिकली हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पे R D Sharma objective type question कर रहे हैं, class six latest edition, chapter number two playing with numbers, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन से। सिक्सटीन में क्या बोल रहा है, यहाँ पे हमें पूछा गया है which of the following numbers is divisible by eleven, मतलब इलेवन से कौन सा नंबर डिवाइड होगा। तो हमें पता है इलेवन की जो रूल होता है कोई किसी भी नंबर को चेक करने का, वो इलेवन से कब डिवाइड होता है, जब sum of the number, sum, uh, sum of the digit at the odd place और sum of the digit at even place, ये इनका डिफरेंस या तो ज़ीरो हो जाए या इलेवन का मल्टीपल हो, ठीक है। मतलब क्या है, जैसे मान लो वैसे मैंने ऑप्शन नंबर बी लिया, बी में क्या लिखा है नंबर टू टू टू, ठीक है, एट टाइम टू टू लिखा हुआ है, one two three four five six seven eight. तो sum of the digit, sum of the digit at odd place, odd place मतलब देखो जैसे ये मान लिया हमने ये फर्स्ट प्लेस है, ये थर्ड प्लेस है, ये फिफ्थ प्लेस है, ये सेवन्थ प्लेस है। तो ये फर्स्ट थ्री फाइव सेवन जो ये जो पोजीशन है इसकी, ये क्या है, ऑड पोजीशन है। तो इस नंबर का हमने सम किया, वो कितना आ जाएगा, two plus two plus two plus two equal to eight. बचा क्या, बचा जो इवन प्लेस पे, मतलब ये सेकंड, ये फोर्थ, ये सिक्स्थ, ये एट, ये पोजीशन बच गई, ठीक है। तो इस पोजीशन में जो नंबर है वो भी क्या है, टू और टू है। तो हमने इन पोजीशन वाले नंबर को हमने ऐड किया, ये भी किसके इक्वल आ गया, एट। तो हम क्या करते हैं, sum of the digit at odd place minus sum of the digit at even place, ये जो डिफरेंस आएगा वो या तो ज़ीरो होना चाहिए या इलेवन का मल्टीपल। तो यहाँ पे देखो एट माइनस एट, ऊपर जो है वो sum of the digit at odd place, नीचे sum of the digit at even place है। जब हमने दोनों को माइनस किया वो ज़ीरो आ रहा है, तो ज़ीरो आ रहा है मतलब वो इलेवन से डिवाइड होगा वो नंबर, मतलब ये ऑप्शन बी जो है वो इलेवन से डिवाइड होगा। बाकी किसी ऑप्शन में तुम देख लो नहीं होगा, बाकी किसी ऑप्शन में ऐसा नहीं हो रहा होगा। तो कहने का ठीक है, तो यहाँ पे ये तुम्हारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
तो सिंपल सी बात है, अगर मान लो कोई भी नंबर गिवन है यहाँ पे, ठीक है, अगर वो सारे नंबर सेम डिजिट के हैं, देखो फोर है, यहाँ पे सब थ्री है, यहाँ पे सब वन है, तो अब ऑप्शन बी में जो नंबर ऑफ टूज कितनी बार आया है, एट टाइम्स। बी ऑप्शन में टू जो है वो एट टाइम्स रिपीट हुआ है, मतलब इवन नंबर ऑफ टाइम्स। बाकी किसी में जो रिपीटेशन होगा वो ऑड नंबर ऑफ टाइम्स होगा, ठीक है। अगर नंबर रिपीट हो रहा है और पूछा गया वो इलेवन से डिवाइड होगा कि नहीं, तो अगर even number of times repeat हो रहा है तो वो इलेवन से डिवाइड होगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे ट्वेंटी टू इलेवन से डिवाइड होगा, लेकिन मैं पूछूँ टू टू टू, ये इलेवन से डिवाइड नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे टू तीन बार आ गया, नंबर तो रिपीट कर रहा है लेकिन ये थ्री टाइम्स आ गया। थ्री क्या होता है? ऑड। तो इवन नंबर ऑफ टाइम्स अगर नंबर रिपीट कर रहा है तो इलेवन से डिवाइड होगा, अगर odd number of times repeat कर रहा है तो इलेवन से डिवाइड नहीं होगा। अगर कोई नंबर है जिसमें जहाँ पे नंबर, आ, डिजिट रिपीटेशन में है, उसके लिए बता रहा हूँ मैं। Question नंबर सेवनटीन देखो, सेवनटीन में क्या है, one star five four eight is divisible by three, then star can be the value. मतलब यहाँ पे एक अननोन वैल्यू है वन, यहाँ पे एक अननोन वैल्यू, वैल्यू हमारे पास फाइव फोर एट, ये बोल रहे हैं वो थ्री से डिवाइड हो रहा है, तो यहाँ पे मान लिया मैंने एक्स है, मान लिया, तो वो पूछ रहे हैं एक्स की वैल्यू क्या होगी। अगर ये जो भी नंबर है, ठीक है, हमें नहीं पता कौन सा है, तो वहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या होगी, एक्स की वैल्यू क्या होनी चाहिए। तो हमें पता है कोई भी नंबर थ्री से अगर डिवाइड हो रहा है तो वहाँ पे उस नंबर के डिजिट का सम क्या होता है, जो डिजिट का सम आएगा वो भी थ्री से डिवाइड होगा। तो यहाँ पे डिजिट का सम क्या हो जाएगा, तो हमें पता है वन है, फाइव है, फोर है, एट है, ये तो पता है हमें, और यहाँ पे एक्स है, एक्स अननोन नहीं पता हमें, तो हमने इनको ऐड किया, one plus five six, six plus four eight, sorry six plus four ten, ten plus eight eighteen, eighteen में हमें एक्स ऐड करना है सच दैट ये जो भी आए वो मल्टीपल ऑफ थ्री होना चाहिए। तो अब देखो यहाँ पे option A B C D है, अगर एटीन में तुम टू ऐड करते हो, मान लिया तुम एक्स की वैल्यू टू है, तो यहाँ पे एक्स के टू आएगा तो ये ट्वेंटी बनेगा, ये थ्री से डिवाइड नहीं होगा। एटीन में अगर तुम सेवन ऐड करते हो, ठीक है, तो ये ट्वेंटी फाइव बनेगा, मतलब एक्स के अगर सेवन रखते हो तो ट्वेंटी फाइव बनेगा, थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा है। अगर एट, आ, एक्स की जगह तुम एट रखते हो तो ये बनेगा ट्वेंटी सिक्स, अगेन ये भी थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा है, मतलब ऑप्शन बी सी डी तो गलत है। यहाँ पे जीरो रखो तो एटीन प्लस जीरो क्या हो जाएगा, एटीन हो जाएगा, और एटीन थ्री से डिवाइड होता है। तो कहने का मतलब यहाँ पे x की प्लेस पे अगर यहाँ पे जीरो रख दोगे तो देखो one plus zero plus five plus four plus eight, ये किसके इक्वल हो जाएगा, एटीन, और एटीन क्या होता है, थ्री से डिवाइड होता है, तो ये नंबर भी थ्री से डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर, ऑप्शन बी हाँ sorry A will be the right answer. Clear है? चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्या है, वही सेम टाइप का question है। Five star two is a three digit number with star is a missing digit. If the number is divisible by six the missing digit is. अब यहाँ पे सिक्स की, सिक्स का रूल पूछा गया है। फाइव है, ये एक अननोन नंबर, नहीं पता मैं क्या पे, यहाँ पे अननोन डिजिट है और यहाँ पे टू है। तो बोल रहे हैं यहाँ पे मान लिया यहाँ पे एक्स है, वो बोल रहे हैं एक्स की वैल्यू क्या होगी सच that ये जो नंबर बनेगा फाइव एक्स टू, ये नंबर सिक्स से डिवाइड होगा। तो कोई भी नंबर सिक्स कब डिवाइड होगा, जब वो थ्री और टू से डिवाइड होगा। कोई भी नंबर अगर थ्री और टू से डिवाइड हो रहा है तो वो सिक्स से भी डिवाइड होगा, ये हमें पता है। क्लियर है? तो हमने क्या किया, अब पहले चेक किया थ्री से डिवाइड, टू से डिवाइड कब होगा। टू से डिवाइड होने के लिए लास्ट में हमें चाहिए इवन नंबर, तो लास्ट में इवन नंबर है। तो कहने का मतलब है option A B C D में से कुछ भी जहां पर रख दो, ये नंबर टू से तो डिवाइड होने वाला है। क्यों? क्योंकि लास्ट में इवन नंबर आ गया। अगर लास्ट में इवन आ गया तो x की प्लेस पे ऑप्शन ए से टू रख दो, या ऑप्शन बी से थ्री रख दो, या ऑप्शन सी से सिक्स रखो, या ऑप्शन डी से सेवन रखो, ये नंबर टू से तो डिवाइड होगा। ठीक है, तो टू से हमारा डिसाइड नहीं हो पाया ऑप्शन क्या होगा, ए बी सी डी कुछ भी हो सकता है। तो हम आएंगे थ्री पे। तो थ्री के लिए क्या होता है, sum of the digit should be divisible by three. तो five plus x plus two, तो फाइव प्लस टू क्या हो गया, सेवन, सेवन प्लस एक्स। अब x की प्लेस पे जो भी डिजिट आएगा तो सेवन के साथ ऐड होगा और वो नंबर थ्री से डिविजिबल होना चाहिए। तो मान लो तुमने रखा टू, तो सेवन प्लस टू नाइन, अगर तुमने x को टू रखा तो ये हो गया seven plus two equal to nine, three से डिवाइड हो रहा है। तो कहने का मतलब है ये नंबर फाइव टू टू तुम्हारा करेक्ट हो जाएगा। तो एटीन का ऑप्शन ए करेक्ट है। अब अगर किसी के दिमाग में अगर थ्री रखेंगे तो, तो तुमने यहाँ पे थ्री रखा तो सेवन प्लस थ्री क्या हो जाएगा, सेवन प्लस थ्री ये हो जाएगा टेन, जो कि थ्री से डिवाइड नहीं होगा। तो ये नंबर भी अगर यहाँ पे फाइव थ्री टू बनाओगे, फाइव थर्टी टू, तो वो थ्री से डिवाइड नहीं होगा, टू से तो हो रहा है। तुमने सिक्स रखा तो सेवन प्लस सिक्स थर्टीन बन गया, अगेन थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा है। सेवन रखोगे तो seven plus seven fourteen, again three से डिवाइड नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे जब x की वैल्यू टू रखोगे तो वो टू से भी हो रहा है, थ्री से भी हो रहा है, तो सिक्स से भी होगा, तो ऑप्शन ए करेक्ट है। तो ऐसे हम इस टाइप के question को सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो अब जो आगे question आएगा उसको हम स्पीड में करेंगे। ठीक है, उसको मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, बस स्पीड में करूंगा। Eighteen, nineteen, what least value should be given to star. अब वही बोल रहा कि क्या लीस्ट वैल्यू गिवन है। अब देखो बाकी ऊपर किसी question में लीस्ट वैल्यू की लीस्ट वर्ड यूज नहीं हुआ था, यहाँ पे हो रहा है। तो जब भी लीस्ट वर्ड यूज होता है तो हो सकता है कि कोई दो डिजिट पुट करने पे वो नंबर उससे डिवाइड हो रहा हो, तो उन दोनों में से जो भी लिस्ट होगा वो हम आंसर मिल लेंगे। देखो यहाँ पर समझ में आ जाएगा। जैसे मान लो यहाँ पे नंबर है six three four two ये अननोन है वन, तो यहाँ पे मान लिया x। तो उसने कहा इस इसके जगह x की प्लेस पे वो लिस्ट नंबर बताओ सच दैट ये six three two four two x one number जो गिवन है वो थ्री से डिवाइड हो जाए। तो हम क्या करेंगे, सम ऑफ द डिजिट तुमने किया six plus three nine, nine plus four thirteen, thirteen plus two fifteen, fifteen plus one sixteen, ये सिक्सटीन हो गया और ये बच गया x, तो सिक्सटीन प्लस एक्स। तो इन सम डिजिट का सम कर रहे हो तो sixteen plus x, sixteen plus x आ गया। तो इस नंबर में x हमें एक रखना है डिजिट, वो क्या होगा सच दैट सिक्सटीन प्लस एक्स जो हो जाएगा वो मल्टीपल ऑफ थ्री होना चाहिए। अगर मल्टीपल ऑफ थ्री होगा तो ये नंबर थ्री से डिवाइड हो जाएगा। तो मान लो किसी ने जीरो रखा, अगर यहाँ पे जीरो रखोगे तो क्या हो जाएगा, सिक्सटीन प्लस जीरो सिक्सटीन के इक्वल, तो ये थ्री से डिवाइड नहीं होगा, तो ऑप्शन ए तो नहीं होगा। किसी ने वन रखा तो sixteen plus one equal to seven, तीन, ये भी थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा तो यहाँ पे वन भी नहीं आएगा। किसी ने टू रखा तो सिक्सटीन प्लस टू क्या आ गया एटीन, ये थ्री से डिवाइड हो रहा है तो यहाँ ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तो option C will be the right answer over here. ठीक है, अब उस question आता है उसने लीस्ट वैल्यू क्यों बोला, ठीक है, लीस्ट वैल्यू इसलिए बोला क्योंकि अगर 16 यहाँ पे x की जगह तुम 5 रखोगे ना, सिक्स एक्स के 5 पे, तो ये आ जाएगा 21, तब भी ये क्या होगा थ्री से डिवाइड होगा, लेकिन 5 लिस्ट नहीं होगा। ऑल्दो यहाँ पे 5 ऑप्शन में भी नहीं है, अगर होता मान लो मान लो इस थ्री की जगह मान लो 5 होता ऑप्शन में, तो हम 5 रखते तो 16 प्लस फाइव क्या था 21। तो कहने का मतलब यहाँ पे अगर 5 रखोगे तो वो थ्री से डिवाइड होगा और टू रखोगे तो भी थ्री से डिवाइड होगा, लेकिन हम आंसर बोलेंगे टू। टू क्यों बोलेंगे, क्योंकि टू लिस्ट दे रहा है नंबर। हाँ, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा आ जाएगा सी, करेक्ट आंसर है टू। ठीक है, और किसी और कोई वैल्यू रखोगे एक्स के प्लेस पे तो वो थ्री से डिवाइड नहीं होगा। क्लियर है, तो C will be the right answer over here. हो सकता है यहाँ पे बुक में आंसर ऑप्शन ए गिवन है, तो ऑप्शन बहुत सारी बुक में हो सकता है मिस प्रिंट हो और आपका आंसर ए गिवन हो, ए इक्वल टू जीरो, तो जीरो यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा सी इक्वल टू टू हमारा करेक्ट आंसर होगा। इस बात का ध्यान रखना। ओके, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी पे। अब ट्वेंटी पे देखो अगेन उसी सेम टाइप का क्वेश्चन है, एग्जैक्टली सेम टाइप का क्वेश्चन है, बस नाइन साथ चेक करना है हमें। तो नंबर है नाइन वन फाइव बॉक्स जो अननोन है टू सिक्स, तो यहाँ पे एक डिजिट आने वाला है। तो उसने कहा कि इस स्टार के प्लेस पे, इसको बेसिकली स्टार बोल दो या हैशटैग बोल दो, जो भी बोलना है, इस प्लेस पे कौन सा डिजिट आएगा, वन फोर टू सिक्स, मतलब ऑप्शन ए से वन आएगा, ऑप्शन बी से फोर आएगा, ऑप्शन सी से टू आएगा या ऑप्शन सिक्स से डी से सिक्स आएगा।
तो हमें पता है अगर नाइन से डिवाइड हो रहा है तो अगेन नाइन का जो रूल होता है डिवीजन का वो क्या होता है कि sum of the digit of a number should be divisible by nine. तो तुमने सम ऑफ द डिजिट किया था, डिजिट क्या है, पहले जो नंबर नोन है उनका सम कर लिया करो, एक्स को छोड़ दो, वो अननोन है, हमें निकालना है। तो nine plus one ten, ten plus five fifteen, fifteen plus two seventeen, seventeen plus six twenty three, तो ये ट्वेंटी थ्री है और इसमें हमें एक्स भी ऐड करना है। तो इस एक्स जो अननोन है, जो स्टार इसमें है, उसके प्लेस पे क्या आएगा, जो 23 में ऐड होने के बाद वो नंबर नाइन से डिवाइड हो जाए। तो तुमने ऑप्शन चेक किया, तुमने वन रखा, तो x की जगह वन रखा ऑप्शन ए से, तो twenty three plus one twenty four, ये नाइन से डिवाइड नहीं होता है। तुमने फोर रखा, twenty three plus four twenty seven, ये नाइन से डिवाइड होता है, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो सकता है यहाँ पे, ठीक है। फिर तुमने मान लो टू रखा ऑप्शन सी, तो twenty three plus two twenty five नहीं होगा, ऑप्शन डी सिक्स रखोगे तो ट्वेंटी नाइन होगा, तो मतलब यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट है। फोर रखोगे तो यहाँ पे अगर फोर रखोगे यहाँ पे तो सम ऑफ द डिजिट जो होगा वो नाइन से डिवाइड हो रहा है, मतलब ये नंबर भी नाइन से डिवाइड हो जाएगा। यहाँ पे इस क्वेश्चन को हम ऐसे करेंगे, क्लियर है। चलते हैं question number twenty two, twenty one पे। सेम क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, बस वैल्यू चेंज हो रही है और कुछ नहीं करना हमें, क्लियर है। बस रूल याद रखो, क्वेश्चन सॉल्व होगा। अगेन यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, देख रहे होगे तुम लोग क्या पूछा गया, what least value should be given to star या हैशटैग, जो पढ़ना पढ़ लो, to the number six five three ये four seven such that number should be divisible by eleven. तो इलेवन का रूल क्या होता है, sum of the digit at odd place minus sum of the digit at even place. ये जो रिजल्ट आएगा वो तो ज़ीरो हो या इलेवन का मल्टीपल होना चाहिए। तो पहले तो देखो यहाँ पे ये ऑड प्लेस पे है, क्यों? क्योंकि ये फर्स्ट पोजीशन पे आ रहा है। थ्री ऑड प्लेस पे है, क्यों? क्योंकि थर्ड पोजीशन पे है, इसलिए ऑड प्लेस कराएगा। और फोर ऑड प्लेस पे है, तो six plus three plus four, तो six plus three plus four क्या हो गया, six plus three nine plus four thirteen, ये हो गया थर्टीन। तो sum of the digit of a number at odd place is thirteen. ये फाइव क्या है, सेकंड पोजीशन पे, मतलब इवन प्लेस पे। ये क्या है, फोर्थ पोजीशन, मतलब इवन प्लेस पे, इसको एक्स मान लिया। और सेवन क्या है, सिक्स पोजीशन, मतलब इवन प्लेस पे है। तो five plus seven plus x, तो ये कितना आ गया, ट्वेल्व प्लस एक्स। कहने का मतलब है थर्टीन और ट्वेल्व प्लस एक्स को जब तुम माइनस करोगे वो या तो रिजल्ट जीरो के इक्वल होना चाहिए या इलेवन का मल्टीपल होना चाहिए। अब यहाँ पे ऑप्शन देखो, ऑप्शन देखो, ऑप्शन से अगर मान लो तुम यहाँ पे मान लिया तुमने, तुमने बोला सर यहाँ पे x के प्लेस पे वन आएगा, तुमने वन रखा तो ये कितना हो जाएगा, ऑप्शन ए से तुमने रखा वन, ये वन रखोगे तो ये ट्वेल्व प्लस वन क्या हो जाएगा, thirteen, twelve plus one equal to thirteen, जो कि इस थर्टीन के इक्वल हो जाएगा। तो दोनों का डिफरेंस करोगे जीरो आ जाएगा, तो वो इलेवन से डिविजिबल हो जाएगा, बाकी किसी के लिए नहीं होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट है, ऑप्शन ए करेक्ट है, क्योंकि x के प्लेस पे अगर वन रखते हो तो ट्वेल्व प्लस वन रिजल्ट थर्टीन, तो sum of the digit at even place thirteen, sum of the digit at odd place thirteen equal हो गए, तो इनका डिफरेंस मतलब जीरो आ जाएगा, तो मतलब वो नंबर इलेवन से डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे x के प्लेस पे क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। वन रख के डिवाइड करके देख लो, तुम्हारा आंसर करेक्ट होगा। क्लियर है? चलते हैं ट्वेंटी टू पे। ट्वेंटी टू पे list number assigned so that the number should be divisible by eight. Eight का पूछा गया है, तो एट का रूल क्या होता है? एट का रूल हमें पता है, लास्ट थ्री डिजिट जो होगा किसी भी नंबर का, जो लास्ट थ्री डिजिट पे है, मतलब हंड्रेड टेंस वंस पे जो भी नंबर आएगा वो एट से डिवाइड होना चाहिए। तो अब नंबर क्या है? नंबर है तुम्हारा, देखो यहाँ पे नंबर है तुम्हारा six five three, sorry six three five, six three five, six three five seven six, ये नहीं पता, टू, ये एक्स। तो एट का रूल पूछा गया है। एट का रूल क्या होता है? लास्ट थ्री डिजिट नंबर जो है ये सिक्स एक्स टू, ये डिवाइड होना चाहिए तुम्हारा एट से, ठीक है, एट से। अब देखो दो ऑप्शन है, एट से रूल चेक करने का लास्ट थ्री डिजिट नंबर देख लो, या जो भी नंबर फोर और टू से डिवाइड होगा वो भी वो एट से डिवाइड होगा, ठीक है। तो मान लो तुमने यहाँ पे तुमने ऑप्शन से रखा वन, एक्स के प्लेस पे यहाँ पे रखा वन, तो क्या आ जाएगा सिक्स वन टू, और चेक किया क्या ये एट से डिवाइड हो रहा है, तो ये एट से डिवाइड नहीं होगा, सिक्स वन टू करके देख लो, तो मतलब एक्स के प्लेस पे वन नहीं आएगा। तुमने रखा ऑप्शन बी टू, मतलब सिक्स टू टू, एक्स के प्लेस पे तुमने टू रखा ऑप्शन बी से, तो ये भी एट से डिवाइड नहीं हो रहा है, मतलब एक्स के प्लेस पे टू भी नहीं आएगा। तुमने ऑप्शन सी रखा थ्री, तो ये कितना आ गया सिक्स थ्री टू। अब देखो चेक करो सिक्स थ्री टू क्या एट से डिवाइड हो रहा है, तो ये तुम्हारा एट से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, सिक्स थर्टी टू तुम्हारा एट से डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे x के प्लेस पे जो आएगा वो क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। इस बात का ध्यान रखना। तो x के प्लेस पे आ गया थ्री, तो थ्री हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। तो एट का जो रूल होता है वो यही होता है कि लास्ट थ्री डिजिट नंबर एट से डिवाइड होना चाहिए, तो पूरा नंबर एट से डिवाइड हो जाएगा। क्लियर है? चलते हैं अपने नेक्स्ट question पे, question number twenty three. Twenty three में again which of the following number is exactly divisible by eleven, कौन सा नंबर इसमें से इलेवन से डिवाइड हो रहा है। तो वही काम करोगे, sum of the digit at even place minus sum of the digit at odd place, दोनों का डिफरेंस जीरो या इलेवन का मल्टीपल आना चाहिए। तो यहाँ पे देखो मैं डायरेक्टली यूज कर रहा हूँ, ऑप्शन डी लोगे ना, डी में क्या है नंबर क्या है four one five six two four, तो यहाँ पे ये ऑड प्लेस पे आ रहे हैं फोर फाइव टू, ये ऑड प्लेस पे है, और ये जो है ना वन सिक्स फोर ये इवन प्लेस पे, इनका सम करो तो फोर प्लस फाइव प्लस टू का सम किया तो इलेवन आ गया, और जो इवन प्लेस पे है मतलब one plus six plus four का सम किया वो भी इलेवन आ रहा है, दोनों का डिफरेंस जीरो आ गया, तो मतलब ये इलेवन से डिवाइड हो रहा होगा। तो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी फोर पे। तो ट्वेंटी फोर पे क्या है, आ, वही Question है one star five four eight divisible by three. तो आप खुद से कर सकते हो, ये वन, ये वन है, यहाँ पे एक अननोन है फाइव फोर एट बोला गया है यहाँ पे इस बॉक्स में कौन सा नंबर आएगा कि ये थ्री से डिवाइड हो जाए। तो वही काम करोगे, one plus five plus four plus eight कितना हो जाएगा, twelve plus five seventeen plus one eighteen हो गया, प्लस एक्स। तो एक्स के प्लेस पे क्या रख सकते हो, तो एक तो तुम रख सकते हो यहाँ पे ज़ीरो, तुमने ज़ीरो रखा, ज़ीरो रखने पे चेक किया क्या वो उसका सम एटीन, जो सम जो आ रहा है वो थ्री से डिवाइड हो रहा है, तुमने एक्स को रखा ज़ीरो, ऑप्शन ए, तो एटीन प्लस ज़ीरो क्या हो जाएगा, एटीन प्लस ज़ीरो एटीन, ये थ्री से डिवाइड हो रहा है तो मतलब यहाँ पे एक्स के प्लेस पे ज़ीरो आ सकता है, अगर ज़ीरो रखोगे तो ये नंबर थ्री से डिवाइड हो जाएगा। अब यहाँ पे टू रखोगे तो नहीं होगा, सेवन रखोगे नहीं होगा, अगर नाइन रखते हो एटीन प्लस नाइन कितना आ जाएगा ट्वेंटी सेवन, ये भी थ्री से डिवाइड हो रहा है, तो मतलब यहाँ पे अगर नाइन रखोगे, यहाँ पे नाइन रखोगे तब भी ये नंबर थ्री से डिवाइड होगा। तो अब प्रॉब्लम ये है कि जीरो की नाइन, तो उसने कहा है which of the divisible by three which of the following digit can be replace, किससे रिप्लेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो नाइन भी करेक्ट होगा और यहाँ पे जीरो भी करेक्ट होगा। तो यहाँ पे वैसे question को उसने पूछा नहीं था लिस्ट, लिस्ट कौन सा होगा, तो लिस्ट हो जाएगा जब हम जीरो रखेंगे, ठीक है। इन्होंने मेंशन नहीं किया है, मेंशन नहीं किया तो यहाँ पे जीरो भी सही हो सकता है, नाइन भी सही हो सकता है, इनको मेंशन करना चाहिए था, मेंशन नहीं किया है, तो फिर भी लिस्ट वैल्यू जो होती है वही तुम आंसर को रख, रखना अगर मेंशन नहीं है तो। देखो बाकी सब question में लिस्ट नंबर मेंशन था, लिस्ट, लीस्ट वैल्यू, लीस्ट वैल्यू यहाँ पे मेंशन नहीं है, तो यहाँ पे मेंशन नहीं है मतलब जीरो रखोगे तो भी थ्री से डिवाइड होगा, नाइन रखोगे तो भी होगा। तो हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन तो है नहीं, मतलब एक ही, मतलब कि यहाँ पे जो आंसर करेक्ट है वो एक ही होगा, मोर देन वन तो करेक्ट है नहीं, तो एक ही करेक्ट है, तो ऑप्शन ए बोलेंगे हमारा करेक्ट आंसर है। नाइन नहीं बोल के हम ऑप्शन ए बोलेंगे, जो छोटा डिजिट आएगा उसको हम आंसर मिलेंगे। ट्वेंटी फोर का हमारा हो जाएगा ए। क्लियर है? चलो तो आज हम लोग यहीं तक करेंगे ट्वेंटी फोर तक, सिक्सटीन से ट्वेंटी फोर। नेक्स्ट पार्ट में इस चैप्टर को हम कंप्लीट करेंगे। क्लियर है? तो पार्ट बाय पार्ट करने का मतलब ये है कि आप लोग ज़्यादा बोर ना हो, क्योंकि वीडियो का लेंथ काफ़ी बड़ा हो जाएगा तो आप लोग बोर हो जाओगे, तो इसलिए मैंने वीडियो को पार्ट बाय पार्ट में डिवाइड कर दिया। मतलब पंद्रह से बीस मिनट का वीडियो बनता है, उसमें जितने क्वेश्चन हो जाए पाँच छः दस, तो कभी दस भी होता है कभी पाँच ही हो पाता है, डिपेंडिंग अपॉन चैप्टर कौन सा है। तो आज हम लोग करेंगे ट्वेंटी फोर, नेक्स्ट पार्ट में इस चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, चलो तो कहीं पे किसी, किसी भी बच्चे को समझ में नहीं आया है कोई बात नहीं, एक बार वीडियो को फिर से देख लेना, फिर भी समझ में नहीं आता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट डालना। ठीक है, जो भी कंफ्यूजन है, कोई भी डाउट है तो मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको क्लियर करूंगा। क्लियर है? चलो जल्दी मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। और अगर जित-, जितने लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबा दो ताकि जो भी नया वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलो टेक केयर, बाय।